हेलो एवरीवन, मैं मिसली and you are watching Miracle Unique classes. अरे इकबाल, आज तो तू बड़ा मस्त लग रहा है यार, क्या लुक बना रखा है तूने। ये तेरी शर्ट, वाह लाजवाब, क्या लग रहे हो यार। अरे पैंट भी, पैंट भी नहीं है यार, सिलवाए हुए हो? नहीं भाई, सिलवाया हुआ नहीं है, Readyment है। Readyment? Readyment क्या होता है? अरे वही जो दुकान से हम खरीदते हैं, सिलवाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, डायरेक्ट यूज़ करना शुरू कर देते हैं। अच्छा अच्छा अच्छा, Readyment, ओ समझ गया समझ गया। मैं भी जा रहा हूँ यार तुम्हारी तरह एक शर्ट लेने और पैंट भी लेने, मैं भी Readyment कपड़े लाऊंगा, सिलवाने की कोई ज़रूरत नहीं है। रुको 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 भाई मेरे, रुको रुको, क्या खरीदने जा रहे हो? Readyment कपड़े? ज़रा एक बार रुक तो जाओ। जिसे आप Readyment समझ रहे हो ना, वो Readyment नहीं है, वो रेडीमेड है। स्पेलिंग बताऊँ आपको, R E A D Y ready, M A D E made, वो रेडीमेड होता है, मेंट नहीं होता है। आप लोगों ने हवा बना करके रखा है यार, अंग्रेज़ी की टांगें आप लोगों ने इतनी ज़्यादा तोड़ दी है ना कि अंग्रेज़ी काफ़ी घायल हो चुकी है, है ना। तो मैं आपको ये बता दूं कि वो Readyment नहीं है, वो रेडीमेड है। मेड का मतलब होता है बना करके तैयार, यानी बनाया हुआ, और रेडी मीन्स तैयार, यानी बना करके जो चीज़ें ऑलरेडी तैयार रखी हुई है, जिनको सिलवाने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस खरीदो और यूज़ करो, यानी खरीदो और पहनना शुरू कर दो, वो होता है रेडीमेड। लेकिन आप अक्सर वो झोले पे भी देखते हो, बैग पे भी देखते हो कि हिंदी में लिखा रहता है Readyment, जो कि गलत है। शायद उन लोगों को भी पता नहीं होगा कि Readyment नाम का कोई वर्ड नहीं है, वो रेडीमेड है, जिसे हम लोग Readyment समझ लेते हैं, ठीक है। तो जाओ, ठीक है, दुकान पे जाओ जाओ जाओ, Readyment कपड़े खरीद लो, लेकिन वो Readyment मत खरीदना, रेडीमेड खरीदना। लेकिन हाँ याद रहे, Readyment ही बोलना दुकान पे अगर गांव से बिलोंग करते हो, नहीं तो लोग सोच में पड़ जाएंगे कि रेडीमेड क्या है भाई, हमने तो मेंट सुना था। शायद दुकानदार को भी पता नहीं होगा कि रेडीमेड उसका सही वर्ड है, लेकिन आज आपको पता चल गया। ये फैक्ट जानकर आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, और ऐसे ही वीडियोस देखते रहने के लिए आप मेरे चैनल Miracle Unique classes पे बने रह सकते हो, बहुत सारे वीडियोस देख सकते हो, और ऐसे ही बहुत सारी नॉलेज कलेक्ट करके अपने इंग्लिश को बहुत अच्छे तरह से इम्प्रूव कर सकते हो। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and see you to all.